हेलो, कैसे हो आप सब? बहुत दिनों से ना मुझे एयर ड्राई क्ले से Craft करने की बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी, तो चलो आज करते हैं। तो इस वीडियो में मैंने एक क्यूट सा पांडा बनाया है और बीटीएस का की चेन बनाया है और पेंडेंट बनाया है, और तीनों ही चीज़ें ना बहुत ही ईजी हैं। सबसे पहले ये बीटीएस वाला की चेन, इसमें मैंने क्या किया ना कि जो कार्टून मुझे बनाना था उसका मैंने स्केच बना लिया। आप कोई भी कार्टून बना सकते हो, पर पहले स्केच बना लो तो आसानी होती है थोड़ा। और फिर क्ले के छोटे-छोटे पार्ट बना बना कर आपस में चिपका दिए। और इसको ध्यान रखना है कि, अ, फेविकॉल की हेल्प से ही स्टिक करना है, वरना ये निकल भी सकते हैं। क्ले पर क्या होता है ना कि उंगलियों के प्रिंट छप जाते हैं, तो उसे रिमूव करने के लिए हम पानी का यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादा नहीं यूज़ करना है, बस थोड़ा सा ही, आ, अपनी उंगली पर लेना है और थोड़ा सरफेस पर लगा देना है ताकि उसका सरफेस एकदम प्लेन हो सके। और फिर बीटीएस की बात हो रही हो और हार्ट ना बनाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। पर्पल हार्ट तो बनाना ही है। तो मैंने क्ले से ही पर्पल हार्ट भी बनाया है। उस पर पर्पल हार्ट मतलब हार्ट बनाया है, उस पर पर्पल कलर कर देंगे। चलो जल्दी से कमेंट्स में पर्पल हार्ट कमेंट्स कर दो। फिर आती है कलर की बारी, तो वाइट में थोड़ा सा, अ, रेड कलर मिक्स करके मैंने इस पर लाइट पिंक कलर किया है और और हार्ट पर पर्पल कलर किया है। बीटीएस कार्टून की आईज़ बनाने के बाद उस पर वार्निश का एक कोट अप्लाई कर दिया है ताकि ये सेफ रहे। और हाँ, एक बात का ध्यान रखना कि कलर को पूरी तरह सूखने देना है, वरना ये फैल सकता है। चलो चलते हैं सेकंड पीस की तरफ। सेकंड पीस हमारा पेंडेंट है। पेंडेंट में मैंने क्या किया है ना कि, अ, डॉग के जो प्रिंट होते हैं उसका शेप देने की कोशिश की है। पता नहीं वो वैसा दिख भी रहा है या नहीं, पर मैंने किया है वैसा ही कुछ। और सेम इसके इयररिंग्स भी बना लिए हैं और जो पेंडेंट बनाया था उसमें एक हुक भी अटैच कर दिया है। जितने भी फेवरेट सारे कलर थे ना उन कलर से कलर कर दिया है और सेम इयररिंग्स को भी वैसे ही कलर किया है। आपको ये वाला पीस कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। कमेंट्स में ये भी बताइए कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, या फिर क्ले पर ही चाहिए, पर क्या बनाऊँ मैं उस वीडियो में वो बताइए। चलो अपना तीसरा पीस बनाते हैं। ये वीडियो मैंने बहुत पहले ही बना लिया था, बट मैं डाल नहीं पाई थी, तो मैंने इस वीडियो में ऐड कर दिया। इसमें मैं पांडा बनाने वाली हूँ जो कि ब्रश होल्डर होने वाला है। इसमें मैंने क्या किया है, एयर ड्राई क्ले के दो गोले बनाए हैं, साइज़ छोटी बड़ी है, देख सकते हो आप वीडियो में, और उसे स्टिक कर दिया। और फिर उसके बाद उसकी पूंछ, पांडा की पूंछ बनाई है, कान बनाए हैं, नाक बनाई है और हाथ और पैर बनाए हैं और उन्हें स्टिक कर दिया है। अगर आपका क्ले थोड़ा सा सख्त हो गया है तो आप फेविकॉल यूज़ कर सकते हैं, और करना ही है आपको फेविकॉल यूज़, ये आसानी से स्टिक नहीं हो पाएगा। मेरा थोड़ा सा गीला गीला सा था इसलिए वो स्टिक हो गया। और इसके बाद सेम वही प्रोसेस, पहले वाइट बेस अप्लाई करना है। आपके पास जैसो है तो जैसो अप्लाई करो या फिर, अ, वाइट कलर अप्लाई कर सकते हो। फिर उसके बाद उसकी आँखें बनाई हैं, फिर कान और हाथ पैर पर ब्लैक कलर कर दिया है।
मुझे तीनों ही पीस बनाने में बहुत मज़ा आया और बहुत इजी भी थे। आपको कैसा लगा आप कमेंट्स में बताइए, और तीनों में से आपको कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा।